नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में अपन बात करेंगे Electrician थ्योरी के 1000 एमसीक्यू सीरीज का ऑनलाइन टेस्ट नंबर पाँच। चार पहले अपलोड हो चुके हैं, जिनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से देख लेना अगर अभी तक नहीं देखे हो तो। तो यह वीडियो नंबर पाँच होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि सभी क्वेश्चंस का आंसर आपको भी देना है कमेंट। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों अपन ने 140 तक के क्वेश्चन देख लिए थे, आज बात करेंगे आगे के क्वेश्चंस की। तो क्वेश्चन नंबर 141 है, माइक्रोस्कोप प्रयुक्त किया जाता है, किसमें किया जाता है? तारों को देखने के लिए, रक्तचाप की जांच करने के लिए, सूक्ष्म वस्तुएं देखने के लिए या ताप की जांच करने के लिए। तो माइक्रोस्कोप प्रयुक्त किया जाता है, किसके लिए किया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी बताना है सभी दोस्तों को। तो फटाफट से बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी बताइए। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सूक्ष्म वस्तुएं देखने के लिए। माइक्रोस्कोप का प्रयोग क्यों किया जाता है? सूक्ष्म वस्तुएं देखने के लिए। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, धारिता डैश डैश से प्रभावित नहीं होती है। किससे प्रभावित नहीं होती है? प्लेट क्षेत्रफल से, प्लेटों के बीच की दूरी से, या पदार्थ के डाइलेक्ट्रिक से, या फ्रीक्वेंसी से। तो कौन सा करेक्ट आंसर होगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रीक्वेंसी। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number D. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, प्रत्येक सौर सेल में एक खुला परिपथ है जिसका वोल्टेज किसके बराबर होगा? कि, जिसका वोल्टेज किसके बराबर होगा? तो फटाफट से बताना है इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा शून्य पॉइंट पचपन वोल्टेज के बराबर। किसके बराबर होगा? शून्य पॉइंट पचपन के वोल्टेज के बराबर। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक ग्यारह ओम के प्रतिरोध के लिए पावर आपूर्ति करती है, बारह वोल्टेज बैटरी के लिए आवश्यक करंट की मात्रा क्या होगी? आपको धारा ज्ञात करनी है, क्या ज्ञात करना है? धारा। तो फटाफट से सोल्व करके बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, जल्दी जल्दी बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो धारा ज्ञात करने का फॉर्मूला क्या होगा? V बटे आर। V का मतलब वोल्टेज, आर का मतलब प्रतिरोध। तो वोल्टेज कितना दे रखा है? बारह वोल्टेज। तो बारह बटे प्रतिरोध कितना दे रखा है? ग्यारह ओम। तो जब बारह में ग्यारह का भाग देंगे तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एक पॉइंट शून्य नौ एम्पियर। अगला क्वेश्चन दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, सामान्य उम्र और स्वास्थ्य वाले व्यक्ति का शारीरिक प्रतिरोध कितना होगा? एक सामान्य उम्र और स्वास्थ्य वाले व्यक्ति का शारीरिक प्रतिरोध कितना होगा, शरीर का प्रतिरोध कितना होगा? शून्य पॉइंट पाँच किलो ओम, एक किलो ओम, एक मेगा ओम या दस मेगा ओम। तो कितना होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ, पिछले एग्जामों में पूछा गया क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एक किलो ओम। करेक्ट आंसर क्या होगा? एक किलो ओम। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, स्वचालित स्टार डेल्टा स्टार्टर कितने कॉन्टैक्टर्स का उपयोग किया जाता है? इसमें कितने कॉन्टैक्टर्स का उपयोग किया जाता है? एक कॉन्टैक्टर, दो कॉन्टैक्टर, तीन कॉन्टैक्टर या चार कॉन्टैक्टर? चलो बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन कॉन्टैक्टर्स का। करेक्ट आंसर कौन सा होगा? Option C. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्न में से कौन सा विद्युत रोधन की डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ को बताते हैं? ऑप्शन ए दे रखा ब्रेकडाउन वोल्टेज, बाधित वोल्टेज, ऊपरी वोल्टेज या इनमें से कोई नहीं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ब्रेकडाउन वोल्टेज। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, दस मिलियन ओम निम्न में से किसके बराबर होता है? शून्य पॉइंट एक मेगा ओम के, एक मेगा ओम के, दस मेगा ओम के या सौ मेगा ओम के। तो एक मिलियन ओम किसके बराबर होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दस मेगा ओम के बराबर होता है। किसके बराबर होता है? दस मेगा ओम के। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, यदि तीस ओम व साठ ओम के प्रतिरोधक समानांतर में लगाए जाए तो कुल प्रतिरोध कितना होगा? ऑप्शन दे रखा है पंद्रह ओम, बीस ओम, पैंतालीस ओम या नब्बे ओम। तो कितना होगा जब समांतर में जोड़े गए, पैरेलल में जोड़े गए हैं तो कुल प्रतिरोध कितना होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों जब पैरेलल में करेंगे तो क्या करेंगे, R one into R two बटे R one plus R two. R one का मान कितना दे रखा है तीस ओम गुणा are to का मान कितना दे रखा है साठ। तो चलिए सोल्व करते हैं, तीस गुणा साठ बटे तीस प्लस साठ। जब इनको गुणा करेंगे तो ऊपर कितना जाएगा छत्तीस अठारह, अठारह सौ बटे नब्बे।
कितना जाएगा? अठारह सौ बटे नब्बे, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, नौ दूनी अठारह, अर्थात कितना आ जाएगा आंसर बीस ओम। करेक्ट आंसर क्या होगा? बीस ओम। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है पंप ऑपरेटर की सुरक्षा के लिए निम्नलिखित में से किसे प्रदान करना बेहतर है? ऑप्शन ए दे रखा मेन स्विच को, डीओएल स्टार्टर को, फ्यूज को या डबल अर्थिंग को। तो पंप ऑपरेटर की सुरक्षा के लिए निम्नलिखित में से किसे प्रदान करना बेहतर होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डबल अर्थिंग करना आवश्यक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है डीसी जनरेटर किस सिद्धांत पर काम करता है? ऑप्शन ए दे रखा है फेराडे का इलेक्ट्रोलाइसिस नियम पर, अन्योन्य प्रेरण पर, फेराडे का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन नियम पर या लेंज के नियम पर। तो डीसी जनरेटर किस सिद्धांत पर काम करता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी बताइए सभी दोस्त। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फेराडे का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन नियम पर काम करता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा फैन रेगुलेटर में कौन सा प्रतिरोधक उपयोग होता है? फैन रेगुलेटर होता है उसमें कौन सा प्रतिरोधक उपयोग होता है? ऑप्शन ए दे रखा टंगस्टन, ऑप्शन बी यूरेका, सी दे रखा है कार्बन, डी दे रखा है नाइक्रोम। तो कौन सा करेक्ट होगा? फैन रेगुलेटर में कौन सा प्रतिरोधक उपयोग लिया जाता है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यूरेका। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option B. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है खुले परिपथ का प्रतिरोध कितना होता है? एक ओपन सर्किट का प्रतिरोध कितना होता है? एक किलो ओम, दस किलो ओम, कुछ ओम या अनंत। तो कितना होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनंत। कितना होता है? अनंत। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है ट्रांजिस्टर में होता है। ट्रांजिस्टर में क्या होता है? एक पीएन जंक्शन, दो पीएन जंक्शन, तीन पीएन जंक्शन या चार पीएन जंक्शन। तो ट्रांजिस्टर में क्या होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दो पीएन जंक्शन। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option B. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है निम्नलिखित में से बल की इकाई क्या है? बल की इकाई क्या है? ओम, जूल, वोल्ट या न्यूटन। तो बल की इकाई क्या है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा न्यूटन। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option D. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है दो नजदीकी पोल के बीच की दूरी को डैश डैश कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Back pitch, pole pitch, coil span या औसत पिच। तो दो नजदीकी पोल के बीच की दूरी को क्या, दूरी के केंद्र को क्या कहा जाता है?
जल्दी से बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पोल पिच। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option B. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, लेड एसिड सेल की वाट हाउर कुशलता किस प्रतिशत के बीच बदलती रहती है? ऑप्शन ए दे रखा है बीस प्रतिशत से चालीस प्रतिशत है, चालीस प्रतिशत से साठ प्रतिशत है, सत्तर प्रतिशत से अस्सी प्रतिशत है या नब्बे प्रतिशत से पिचानवे प्रतिशत। तो कौन सा करेक्ट आंसर होगा? लेड एसिड सेल की वाट हाउर कुशलता किस प्रतिशत के बीच बदलती रहती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से बताओ। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सत्तर प्रतिशत से अस्सी प्रतिशत के बीच। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option C. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, जब किसी चालक का प्रतिरोध बढ़ता है तब क्या होता है? जब किसी चालक का प्रतिरोध बढ़ता है तो उसमें क्या होता है? इसकी लंबाई घटती है, इसकी प्रतिरोधकता घटती है, इसका अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल घटता है, डी दे रखा है इसकी लंबाई बढ़ती है और अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल बढ़ता है। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा जल्दी से बताइए सभी दोस्त, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी बताइए। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल घटता है। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number C. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है कम्यूटेटर का ब्रश निम्न में से किस पदार्थ का बना होता है? ऑप्शन ए दे रखा है अभ्रक का, बी दे रखा है तांबे का, सी दे रखा है एल्यूमिनियम का, डी दे रखा है कार्बन का। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या होगा जल्दी से बताइए। कम्यूटेटर का ब्रश किसका बना होता है, किस पदार्थ का बना होता है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कार्बन का बना होता है। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option D. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है प्रदीप्ति का इकाई क्या होती है? प्रदीप्ति होती है उसकी इकाई क्या होती है? ऑप्शन दे रखा है ल्यूमेन, स्टेरेडियन, लक्स या इनमें से कोई नहीं। तो फटाफट से बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्या होता है? लक्स। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option C. तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ में और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। Thank you.